अब जैसे हैं आप सब लोग आज आपको जैसे मैंने पिछली वीडियो में बोला था जो में आपके लिए है उनकी मैंने पीडियर की उदर अप्लोड कर दी है तो प्लीज जॉइन उस ओन टेलिग्राम लिंक मैं नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा तो उदर से आप जॉइन कर सकते हैं तो अगर पॉसिबल हो सका तो हम उसके लिए आपके लिए क्वीज भी लेके आएंगे तो देखते हैं क्या बोलता है हमारा थर्ड आइपेल मैच भी बोल सकते हैं से आप तो देखते हैं क्या बोलता है यह पहला कोशन बोल रहा है लूंग टर्म एसेट्स टैट हैव नो फीजिकल अब नॉन कमर्स वाले स्टूडेंट भी इसका मीनिंग तो जानते होंगे नो अब यह इक जो वीजिकल मदलब एंदके जिसकी जिसको आप देख नहीं सकते हैं तो आप उसको यहां ऊधूश्ट म्नेक रहे सग्ट मोशनिया जो कंच वैल्य्व ए कंच वेल्यूज है ऐग तो उसको हम क्या ऊबू लूते हैं उसको हम बोलते हैं क्यों थाशanten डर्ट क्या है Intangible का Meaning क्या है No Physical existence जिससे आप देख नहीं सकते हैं जिससे आप टेटिनी कर सकते है तो आइस इसका आंसर ही क्या होगा intangible asset is your answer ठीक है इसका आंसर है Intangible एसे तो इससे नोट डॉन कर लें अब इंटेंजीबर एसेक्स कौन कौन से हैं जिससे आप देख नहीं सकते लेकिन उसकी अपनी वैल्यू है पहला आपका राता है पेटेंट नाम सुना होगा पेटेंट हमने इसके पेटेंट राइट्स नहीं हुए है ना मतलब आपने जब क्रेड मार्क मलब आपका साइन और कोई यूज ना कर ले यह सारे आप असली में देख नहीं सकते लेकिन इंकी अपनी वैल्यू है है ना वैल्यू अब मैं क्या करता हूं अपने इंस्टिट्यूट के बाहर कल से पहलवान की साइन लगा देता हूं बच्चे जादा आ आपका इंटेंजिबर एसेट अब थर्ड पर ही समझाया आपको वो क्या है इंटेंजिबर एसेट अब थर्ड पर ही समझाया आपको घ्ल चाहं सेट्स जिसे आप देख नहीं सकते लेकिन अपनी वैल्यू है यह चीज़ याद रखो पूछ सकते हैं कोशन में पूुल्श सकते हैं आमसे पेपर में, Net Profit आपने कब सिरण किया था? अमने निकाला था Net Profit कितना आया था उस 고 swirl कोशन में Net Profit? मुझे तो याद नहीं, पिछह वीडियो में देख सकते हो जो भी आपका Net Profit आया था किसमें चाके Net Profit ढूंदा था? बैलेंशीट में फाइनेंचल स्टेटर सती है अपना हमने राइल बैलनलस पे तो स्टेट्मेंट थी हमने उसे जूंड़ा था प्रॉफिट लॉस अकॉंट में तो इसका अन्सेर क्या है आपका प्रॉफिट ईन लॉस अकांट क्वहा तो समझ आयोगा सारे यह question मैंने easy डाले थे गब्राने वाले कोई question नहीं था इसा चलो आगे देखते हैं क्या है तो fifth question क्या बोल रहा है if we take goods for own use अब मैंने थोड़ी सी statement change कर दिया है यह question भी मैंने इसनी में पिछली वीडियो में डाले है if we take goods for own use, own use का मतलब personal use जब भी personal use आ गया word समझ जाना drawing सी बात हो रही है बाई है ना तो उसमें क्या किया आपके करैने की दुकान है आपको लगी प्यास आपने quartering निकाली पी ली तो उसमें क्या हुआ आपने drawings कर ली अब आपने क्या चीज निकाली stock निकाला अब मैंने आपको बोला general entry में कभी भी आपने stock word यूज नहीं करना तो इसका मतलब ये entry आपकी नहीं हो सकती ये entry आपकी नहीं हो सकती तो इसमें मैंने आपको बताया था stock के लिए purchase या sale आसा है लेकिन इसमें आप टो करनी रहे इसमें आपने क्या किया पृट्षेस से ही निकाल के आपने यूस किया तो ट्राइञ अकांट कोई गल्ती किया अदर गल्ती ढूड़नी है लेकिन अब क्यों होता है इतनी बड़ी आप इतनी देश संभाल रहें इंसान गल्तियों से सीखता है तो अकाउंटेट से हो भी सकती है अब क्या हुआ उससे टोटल जो है सही नहीं आया मलद डैबिट इस इकल टू क्रेडिट उ ठीक है उस difference के हमें एक अगाउंट महते हैं अकाउंट को हम क्या बोलेंगे प्रॉफितए लॉर्स आकाउंट नहीं फैटनल अग्यपैल नहीं डूंड़ंनें और जब रहे टोडी है फिर को हटाकर इस ऐखांट की डाल देगा ठीक है यह चीज या ढगा दखना जिसमें त पाता है trial balance में क्योंकि अब गलती हो सकते हैं इंसान से अकाउंटेट भी तो एक इंसान ही है तो उसमें आप क्या करते हो suspense account डाल देते हो अब the sales income credit and cash of a business during a given period is called उन्होंने बोला sale को क्या बोलते हो उसको आप transaction बोलते हो नहीं transaction तो वो होता है जिसमें पैसा involved हो उसमें आपकी purchase भी हो सकती है sale भी हो सकती है कुछ आपने machinery की दिये वह भी हो सकती है कोई आपने salary दिये वह भी transaction transaction is an event which involves some money value ठीक है तो यह transaction तो नहीं हो सकती sale return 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 हुआ कि आपका समान आपने बेचा था तो वह वापिस आगया वह विन्योसत का turnover इसका answer है turnover आपने बड़ीए फिल्मों में सुना होगा लोग बोलते है मेरी company का turnover इतना है मेरी company का turnover इतना है तो वह turnover आपका sale होता है वो बोलता है कि मेरी company की sale इतनी है वो यह नहीं बोलता है कि मेरी company का profit इतना है turnover का मतलब क्यों आता है sale turnover is equal to total sale ठीक है यह चीज़ याद रखना फिल्मों में आपने बड़ी बार यह word सुना होगा इसकी तो definition मैंने उदर से copy page करके लिख दी है यह तो आपके लिए सोने पर सुहागा हो गया है इस कांसे तो सभी को पताना चाहिए जनरल लेजर लेजर पोस्टिंग की वाउचर इन चारों में से कौन सा हो सकता है return evidence is a this one voucher मैंने बोला था न वाउचर होता है आपके पास कोई return evidence होना चाहिए अगर आपके उपर income tax की rate पढ़ जाए तो वो आपसे पूछेंगे कि आपसे evidence मांगेंगे आपके general आपने general entry तो की है तो यह general entry किसको देखके की है तो वो आप उदर voucher दिखाते हो तो आगे द record मैंने वैसे सारे question easy डाले है तो real account record real account क्या record टरकता है dealing with credits credits and debtors creditors debtors क्या होगे personal है ना creditor क्योंगी इंसान ही हो गया डेटर भी को इंसान ही हो गया तो वो personal account हुआ personal account हुआ dealing in commodities commodities होगी asset तो एक तरह की items बोल सकते हो आप तो real account किसमें deal करता है commodities में deal करता है इस transfer आपका क्या है B ठीक है games and losses कुण सो हो गया nominal all of the above cancel the process of entering all transaction from the general to legend आपने पहले बनाया था general general की बाद आपने क्या बनाया largest general general की जाने को उस process को आप क्या बोलते हो उस प्रोसेश को आप बोलते होile posting इस प्रोसेश को आप क्या बोलते हो पोस्टिंग जनरल से लेजर में जब आप पो्स्ट करेंग ऊप सर्बत को अ शो felt as the Foundation is a statement धिक के इस शोईंग नज़े स्टेट आज इक आ थे कमपनी at any given time अभी मैंने पीछे शाय से थोड़ा सा बोल दिया था जब मैंने पढ़ाया था तब भी बड़ी दार बोल चुका हूँ statement कौनसी इल्मे से statement है जो आपको financial status बताती है क्या बताती है financial status financial status मतलब आपके असके कितने assets है और कितने liability है तो उस प्रांसर क्या है आपका balance sheet balance sheet आपको बताती है न कि आपको 31 मां 2018 को कितने आपके पास asset है कितने आपके आपके आस liabilities है 2019 को कितने assets और liability है at a given time का यही मतलब है एक specific time पे जो बताती है trading account तो आपको क्या बताती है अगर आप से उसले trading account क्या बताती है यह trading account का result क्या ओता है GP या GL GP की full form gross profit या gross loss ठीक है उसका answer क्या होता आपका gross profit या gross loss और profit loss क्या बताता है NPM net loss net profit बताता है या वो net loss बताता है ये question पोच्छन पूच सकते है net profit कोन से case में निकाला जाता है net loss कोन से case में निकाला जाता है अब आपका आता है balance sheets are prepared balance sheet आप कब prepare करते हो daily आप क्या रोज के रोज balance sheet बनाओगे नहीं balance sheet अब ledger general ये रोज के रोज बनाते हो लेकिन जो trial balance के बाद जो हमने process किये वो आप क्या करते हो साल के end में बनाते हो तो वो आप cancer क्या आजएगा आप उसे क्या में बनाते हो साल के बाद में बनाते है इसलिए इसकांसर क्या है hope क्या आपको समझ आया होगा सारे easy question है मैंने सारे के वीडियो में discuss किये हुआ है एक दो नहीं किये होंगे वो हमने एदे discuss कर लिए है चलो अब आगे देखते हैं the falling are current liability is की आर भी बोला है उने जो falling है वो current liabilities इन में से कौन कौन सी current liabilities है bill payable जब आ गया आपको tension है पे करना है तो यह तो liability है और bill payable current liability ही होती है outstanding expenses आपका कोई expense outstanding है आपने समलो किसी को आप चलो मैं example लेता हूँ आपने आपके staff के लिए रोज शाम को जो चाहे आती है उसका अपने पैसा देना होता है अब आप यह तो नहीं है कि आपके जो known person होता है आप उसको रोज के रोज 10-10 रुपे देते हो अब आपके अगर तो इसको महीने के खाता चल रहा होता है तो वह भी एक तका outstanding expenses होगी महीने के बार तो आप महीने के अंदर इस दे देते हो तो यह भी आपका क्या हुआ current liability bank overdraft भी आपको जो bank वाला है वह आपको साल से जादा ठिकने नहीं देता साल से पहले पहले आपको 5-6 दिनों में उसे clear करना होता है overdraft को तो यह भी आपका क्या है bank overdraft भी current liability तो आपके यह सारे answer आगे तो इसका answer क्या रहेगा all of the world यह सारी आपकी क्या है current liability है interest earned आपने जो interest earn किया ठीक है interest आपने जो earn किया वो कौन सा account है personal account interest earned हुआ तो यह आपका क्या हुआ earned का मतलब क्या हो गया income आपने earn कर ली है तो income आपकी कहा आती है personal account में नहीं बाई real account में नहीं बाई आपकी वो आती है nominal account में तो हम nominal account को tick कर देते हैं और यह आपका answer है इसका debit the receiver credit the giver hope कि आप इसे भूले नहीं होंगे हमारा first topic second topic सा sorry debit the receiver credit the giver यह किसका rule है किसका rule है यह आपका rule किसका था personal account का debit the receiver credit the giver personal का आ गया nominal का क्या था debit all expenses and losses credit all incomes and gain real का क्या था जो आया debit जो गया credit ठीक है trading account इसे trading account क्या है पहले आप यह समझो आपको मैंने यह चीज़ बताई नहीं थी लेकिन यह खुद दूनना सिखो trading account कौन सा account है personal account है nominal account है यह कैसे पता करना है trading account आप कुछ सोचो trading account में हमने क्या क्या डाले थे एक तरफ खर्चे डाले थे debit side हमने क्या डाले थे expenses purchases वेगेरा सारे carriage direct expenses डाले थे और credit side आपने डाले थे income और expenses और income किसमें आती है nominal account में तो obviously बात है trading account जो है वह आपका कौन सा account है nominal account यह चीज़ याद रखना अब आप से पूछेंगे balance sheet which account balance sheet आपकी कौन सा account है balance sheet कोई account नहीं है यह चीज़ याद रखना balance sheet आपकी क्या है statement वह आपका आप यह तो नहीं लिखते है balance sheet account आप उदर लिखते है balance sheet simple तो वह आपकी एक तरह की statement है अभी हमने पीछे question किया था balance sheet वाला आप rewind करके देख भी सकते हो उदर लिखा था which of the following statement तो मैं यह बता दूं balance sheet is a statement यह बड़ा important question है याद रखना balance sheet statement है तो अब हम last slide में जाते हैं last four questions हमाए सामने यह हैं आपके आ जाता है profit and loss account starts with हमने बनाया था profit and loss account profit and loss account को आपने start किससे किया था profit and loss account का अगर start की जगा पूछते result क्या होता है ठीक है start की जगा मैं लिख देता हूँ result उसका end का result क्या निकलता था net profit या net loss तो obviously बात है start तो इससे नहीं होता होगा start किसी होता है वो gross profit या gross loss से ठीक है profit and loss से पहले हम क्या बनाया था हमने trading trading के जो last item थी वो हमने कहां वो हमने carried forward कहां करनी थी profit and loss में वो हमने carried forward किसमें किसी profit and loss account में तो उसका starting point क्या हुआ gross profit तो इसका answer आपका क्या आज है का gross profit क्या answer है एक वाए मैं फिस्टेमा करता हूँ जिसने पीछे थोड़ी से skip करके देख ली है तो उनके लिए कर देता हूँ मैं gross profit is your answer in profit and loss account if debit is more than the credit the difference उन्होंने बोला अगर debit आपका credit से बढ़ा हो ठीक है debit अगर आपका credit से बढ़ा हो तो difference क्या आएगा चलो मैं इसे example देखके समझाता हूँ screen हम ले लेते हैं white यह हमने किया profit and loss account ठीक है debit side हम हम लेते हैं 100 पीस और credit side हम लेते है 90 पीस अब हमने balance करना है उन्होंने यही बोला ना जब आपका debit credit से बढ़ा हो debit मैंने बढ़ा कर दिया credit के balancing figure कहां आगी इधर और जो आपकी credit side balancing figure आती है वो कुन सा होता है loss यह आपका क्या आएगा loss तो यह आपका loss आगया है देखते हैं पीछे answer क्या है पीछे answer आपका रहता है net loss ठीक है interest on capital क्यों होता है अब आपने capital मैंने आपको first video में बताया था first topic सा first हमारा point सा capital is that point that amount sorry which is invested by the owner in the business जो owner ने business में लगाया है उसको हम क्या बोलते है capital अब business का हक बनता है capital के कुछ interest भी दे कुछ पैसा भी दे उने ठीक है interest दे क्योंकि capital is just like a loan to a business हम मैंने आपको बड़ी बार बोल चुका हूँ एक businessman और business दो अलग-लग इंसान है दो अलग-लग entity है ठीक है तो आपने अपने business में एक दरा का loan दिया है उसके उपर interest देना business का बनता है ठीक है उसके उपर interest देना business का बनता है तो वह business के लिए क्या है वो business में interest देना है, उसके लिए obviously बात है, income तो होगी नहीं, उसके लिए asset तो होगी नहीं, उसके लिए liability तो होगी नहीं, तो उसके लिए क्या होगी, expense है वो, उसके लिए खर्चा है वो, अब मैं इधर सी थोड़ा सा question कर देता हूँ, interest on drawing, interest on drawing क्या है business के लिए, अब यह देखो, मैंने आपको क्या होता है, drawing क्या चीज थी, जो पैसा businessman अपने personal use के लिए निकालता है, अब business भी, एक तरह का business में businessman को loan दिया है, drawing का मतलब क्या है, एक तरह का business में businessman को loan दिया है, अब businessman का ही बनता है कि उसे interest दे, तो अब इसमें interest क्या हो रहा है, business को मिल रहा है, तो interest on drawing में आपकी income है ये, interest on drawing इसे income to a business, ये चीज़ भी आ तक ना, आपको question में changes ला सकते है, business की दिए आप businessman भी निख सकते हैं, तो इसके साब से आप tackle कर ले ना, उस question को, ठीक है, तो हमारा आज का last question, last question देखते हैं, profit on sale of the fixed जैसे, profit on the sale of the fixed जैसे, profit word का हो गया मतलब gain, तो इससे हमें पता चलता है, या तो ये answer है, या तो ये answer है, ठीक है, तो non trading gain is your answer, non trading gain क्यों है, या आपका trading gain इसलिए नहीं है, trading gain वो होते हैं, trading gain वो होते हैं, जिसमें आप वेपार करते हो, जिसमें आप डील करते हो, जो goods में आप डील करते हो, उसके ओपर जो profit होता है, उसको आप बोलते हो trading, लेकिन आप इसमें थोड़ी deal करते हो, fix assets आप बेचने थोड़ी आए हो, अब तो आपकी obviously बात है, वो fix जैसे थोड़ी सा खराब हो गया होगा, तो आपने बेच रहे हो, हमारा आज का लेक्चर यहां पर ही खत्म होता है, हमारे आज की आप सबने हमारी वीडियो लाइक की होंगी अच्छी लगी होंगी आपको वीडियो को और इससे प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखें और शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और एक वाई मैं फिर से बदायता हू हमने टेलिग्राम पेज बनाया है, आप हमें अधर जॉइन कर लें, हम उधर आपको सारा मिटीरियल प्रोवाइड करने ही कोशिश करेंगे, जो जो मुझे मिलेगा मैं आपको दे दूँगा, इन वीडियो की आपको PDF में अधर डाल दूँगा, और प्लीज अपने कर दो मिलेगा मिलेगा एन वीडियो का दो, क俺 में आपको देए, यू हमें इस भूच रहला है, जो में अढ़ आपकोिपेड़ा कहा घ्तासी हाँ अपको है, जो एम जो एक करो